नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, मैं डीपी आज एक नए वीडियो के साथ आप लोगों के सामने हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने दिवाली हर्षोल्लास के साथ मनाया होगा और भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि दीपावली के दिए की तरह ही आपके जीवन में सदैव प्रकाश फैलता रहे। आइए अपने टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। आज का हमारा टॉपिक है कनाडा इंडिया रिलेशनशिप। अभी पूरा इतिहास आप सभी लोगों को मालूम होगा कहीं न कहीं से, क्योंकि बहुत दिनों से चल रहा है। जो न जानते हो शॉर्ट फॉर्म में मैं बता देता हूँ कि पिछले साल से केस चल रहा है। सबसे पहले आतंकवादी निज्जर की हत्या के आरोप में कनाडा में जो हत्या हुई थी निज्जर की, उसके आरोप में कनाडा के प्राइम मिनिस्टर ने आरोप लगाया कि रा की साजिश है। फिर ये बात नहीं बनी, भारत ने प्रूफ मांगा तो कहा लॉरेंस बिश्नोई ने करवाया। फिर भारत ने प्रूफ मांग लिया कि भाई इसके क्या सबूत हैं आपके पास। तो अब कनाडा कहता है कि अमित शाह ने काम करवाया है, Indian prime minister, Indian home minister, और अमित शाह ने रॉ के साथ मिल करके काम किया है। एक बात। अब एक और लेटेस्ट रिपोर्ट आई है कि साइबर थ्रेट की बात की, की जा रही है। तो आइए एक एक विषय पर बात करते हैं। राइटर्स समाचार एजेंसी की अगर हम बात माने तो थर्टी अक्टूबर 2024 की रिपोर्टिंग है उसकी, जिसमें उसकी समरी को अगर आप देखें तो आपके समझ में कुछ बातें आएंगी कि Canada accuses Indian minister Amit Shah of masterminding violence against Sikhs. दूसरा समरी का पार्ट है उसका, cyber espionage by India against Canada likely to increase, ये says Canadian intelligence. Trade relation between India and Canada remain unaffected despite diplomatic tension. अब ये बातें कही जा रही हैं इस समय किसकी तरफ से? राइटर एजेंसी ने कनाडा के हवाले से बात कही। सवाल यहाँ ये पैदा होता है कि इतने सेंसिटिव इश्यू को इतना ज़्यादा चिल्लाने की ज़रूरत क्या है? अगर कल कोई तारीख में खुदा न खास्ता कहीं कोई ऐसी घटना हो गई, भले ही कोई और कंट्री किया हो, भले ही कोई और व्यक्ति ने किया हो, इंडियंस का कोई हाथ ना हो, लेकिन पहली निगाह में इंडियंस उसमें आ जाएंगे अमित शाह के ऊपर कि देखो मैंने कहा था कि अब हमारे ऊपर वो होने वाला है, थ्रेट है, और हो गया, देखिए ऐसे कहेंगे।
अब यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि आखिरकार जस्टिन ट्रूडो कितना अपनी घरेलू राजनीति को साधने के लिए नीचे गिरेंगे और इंडिया कनाडा के रिलेशनशिप को कितने गड्ढे में पहुँचा करके तब जाएँगे, ये यही देखने का विषय है। दूसरी बात, अमित शाह के ऊपर अभी आरोप लगाया गया कि अमित शाह जी इसके लिए जिम्मेदार हैं। वाशिंगटन पोस्ट की खबर है फोर्टीन अक्टूबर 2024 को कि Canada alleges much wider campaign by Modi government against Sikhs. ये वही चीज़ है। राइटर की खबर है, Canada alleges Indian minister Amit Shah behind the plot to target Sikh separatist. Sikh separatist को, को टारगेट बनाने अमित शाह का मास्टरमाइंड काम कर रहा है। इस तरह से बहुत सारे न्यूज़पेपर्स में ये खबर छपी है, तब से लेकर के अब तक छप रही है। इसका सबसे बड़ा हास्यास्पद पहलू क्या था अमित शाह वाले मसले का, कि जब कनाडा आरोप लगा रहा था अमित शाह के ऊपर, उससे पहले वाशिंगटन पोस्ट में खबर छप करके आ गई। इसका मतलब ये निकलता है कि कनाडा के अधिकारियों ने इसको पहले आउट कर दिया, फिर मीडिया में जारी किया इसको। ये हमारी हालत, उसको मीडिया में फिर बाद में ले आया गया। तो अब इसमें सवाल तो यही पैदा होता है कि इसमें आखिरकार कौन जिम्मेदार है। कनाडा के deputy foreign foreign affair minister David Morrison ने कहा है और national security and intelligence adviser Nathalie Brown इन्होंने कहा है। अब अगर सर उसकी बात मानो, प्रूफ की मांगो, तो प्रूफ नहीं दिया, प्रूफ दे ही नहीं पा रहे हैं। दूसरी तरफ आरसीएमपी के अधिकारी या कैनेडियन इंटेलिजेंस के अधिकारी वो खुलेआम कह रहे हैं कि किसका मतलब कि आ, आ, क्या कहते हैं, भारत सिख अलगाववादियों को टारगेट कर रहा है। इसका मतलब ये निकल रहा है कि कनाडा अलगाववाद को प्रश्रय दे रहा है अपने यहाँ, और अगर ऐसा है तो इसको तो एफ ए टी एफ की लिस्ट में डाल डाल दिया जाना चाहिए, ग्रे लिस्ट में या ब्लैक जोन में डाल दिया जाना चाहिए। अब इसमें कितना सही है कितना गलत है, ये तो भगवान ही जाने। लेकिन ऐसा लगता है कि कनाडा के जो प्राइम मिनिस्टर हैं, वो अपने घरेलू राजनीति को चमकाने के लिए पूरी तरह से कटिबद्ध हैं, भले कनाडा और इंडिया का रिलेशन कहीं भी जाए। एक केस ये भी हो सकता है कि हो सकता है कि ये भारत की प्रगति से बेचैन होकर के ये जो फाइव आई कंट्रीज हैं या विश्व के अन्य अन्य देशों की एक चाल हो कि भारत को इस तरह से परेशान किया जाए। बात चाहे कुछ भी हो, लेकिन अगर यहाँ पर जिस तरह से आरोप और प्रत्यारोपों का दौर चल रहा है, उससे इतना तो क्लियर है कि नुकसान दोनों देशों का है। अगर जरा सी इसमें चूक हुई, कहीं कोई गलती हुई और किसी और ने भी अगर कर दिया कोई हैकिंग वगैरह किसी और कंट्री से, तो भी नाम इंडिया का ही आएगा। इसलिए बहुत फूंक फूंक कर कदम रखने वाला है इसमें, इस पूरे केस में। आगे जैसी इच्छा हो भगवान की, और क्या कहा जाए। तो ये पूरा रहा हिसाब किताब कि कनाडा की पुलिस स्वयं में सक्षम नहीं है, लेकिन नहीं, दूसरों को वो करना है। अब क्या होता है, क्या नहीं होता है, कैसा होता है, ये तो देखने का विषय है। मैं अपने वीडियो को यहीं पर समाप्त कर रहा हूँ। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। उम्मीद करता हूँ एक बार पुनः आप सभी लोगों को दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं। धन्यवाद।